गुड मॉर्निंग, उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो लोग विदेश में काम करते हैं उनके रहने का क्या इंतज़ाम होता है, क्या फैसिलिटी होती है और camp kesa hota he, सारी चीज़ डिटेल में जानेंगे इस वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। ये जो रूम आपको दिख रहा है ये सीनियर एकोमोडेशन है, यानी यहाँ पे सीनियर स्टाफ को रखा जाता है। सीनियर स्टाफ को सिंगल एकोमोडेशन है, यानी एक रूम में सिर्फ एक सिंगल सीनियर स्टाफ को रखा जाता है। टॉयलेट बाथरूम जो है वो अटैच होता है। यहाँ पे चूँकि नेटवर्क का थोड़ा इशू है तो यहाँ पे company ने वाईफाई प्रोवाइड किया है सीनियर स्टाफ के रूम में भी और जूनियर स्टाफ के भी रूम में। तो ये ऐसा होता है सीनियर स्टाफ का रूम, और यहाँ पे डबल बेड है, यानी एक रूम में दो जूनियर स्टाफ को रखा जाता है। कपाट होता है, टीवी की भी सुविधा होती है और जूनियर स्टाफ का भी टॉयलेट बाथरूम जो है अटैच होता है। और यहाँ पे जो है चूँकि नेटवर्क का इशू है तो सभी लोगों को वाईफाई की सुविधा company ने प्रोवाइड की है, यानी सभी लोग, चाहे वो वर्कर हों, चाहे जूनियर स्टाफ हों, चाहे सीनियर स्टाफ हों, चाहे मैनेजर लेवल के हों, सभी को जो है वाईफाई की सुविधा उपलब्ध कराया है company ने। उसी के थ्रू जो है कम्युनिकेशन होता है घर पे। और ये जो रूम आपको दिख रहा है ये वर्कर के लिए है। एक रूम में तीन से चार आदमी को रखा जाता है। और इन लोगों का कपाट जो है थोड़ा छोटा होता है, सिंगल होता है। सुविधाएं मिला जुला कर ठीक ठाक हैं। देखने में आप जो नए लोग हैं उन्हें काफ़ी अच्छा लग रहा होगा, लेकिन जब यहाँ आने के बाद एक साल दो साल कंटिन्यू रहना पड़ता है, काम करना पड़ता है, कैद की ज़िंदगी गुजारनी पड़ती है, तब लगता है कि नहीं, इससे अच्छा तो अपना घर है। लेकिन क्या भी किया जा सकता है, हम विदेश में रहने वालों के लिए जो है मजबूरी है, रहना ही पड़ता है। और ये जो है वर्कर के लिए टॉयलेट बाथरूम है और इस तरह का camp बनाया जाता है रहने के लिए। ये जो रास्ता जा रहा है ये जा रहा है आपको प्लांट की तरफ। और ये सब जो केबिन बैरिकेड किया हुआ है ये कोरोना के टाइम का बैरिकेड किया हुआ है, ताकि जिस भी इंसान को कोरोना हो उसको उस एरिया में शिफ्ट किया जा सके। और ये जो है camp का मेस हॉल है। यहाँ पे सीनियर, जूनियर एंड वर्कर तीनों के ही मेस हॉल हैं।
देखने में तो काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन इस camp के बाहर जब आप देखेंगे तो सिर्फ सहारा ही सहारा दिखता है। सहारा मीन्स sahara desert. और अब हम लोग इस तरफ मूव करेंगे। ये जो है जिम है स्टाफ के लिए और ये मंदिर है। और इससे आगे बढ़ेंगे तो ये पानी टंकी, यहाँ पे पानी स्टोरेज किया जाता है। और टावर के पास एक मस्जिद भी है जहाँ पे मुस्लिम लोग नमाज पढ़ते हैं। और camp के चारों तरफ से जो है रोड बनाया जाता है ताकि कुछ इमरजेंसी हो तो हर तरफ से गाड़ी जो है पहुंच सके। और ये जो है एरिया ये मैनेजर लेवल के लिए है। इधर में मैनेजर लोग का केबिन है। ये सारा केबिन जो है मैनेजर लोग के लिए है। मैनेजर लोग के लिए जो है दो पोटा केबिन को एक में ज्वाइंट करके बड़ा सा रूम बना दिया गया है। और ये जो है प्लांट, सीधा प्लांट की तरफ जाता है रास्ता। अच्छा खासा स्पेस है, अच्छा खासा खूबसूरत camp है। और ये camp के बाहर साइड का नज़ारा है जो सिर्फ बालू बालू का रेत है। और उसी बीच में जो है camp. उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और ये सारी गाड़ी पार्किंग है यहाँ पे। और यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो ये फिर से camp बॉस का ऑफिस है, camp ऑफिस। और ये सीधा रोड प्लांट की।